तो आज आप लोग पढ़ेंगे कक्षा आठ गणित का अभ्यास 7 का ए। इससे पहले आप लोगों ने ये जो भी इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन था उसमें हमने बता दिया था और हमने तीन विधियां बताया था इन समीकरणों को हल करने के लिए, सारणी विधि, प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि। तो आज हम लोग अभ्यास 7 का ए शुरू करने वाले हैं। तो देखते हैं कैसे इसको हल करते हैं। इससे पहले आप लोग इस चैनल पर अगर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करिए और वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप लोगों को एक एक बात आसानी से समझ में आ सके। तो देखते हैं, पहला क्वेश्चन है, x के मान y के पदों में लिखिए। इसमें पहले में तीन क्वेश्चन दिया हुआ है। इसमें हमको x का मान निकालना है, y के पदों में कह रहा है x के मान निकालिए, मतलब x का हमको मान निकालना है। तो देखते हैं, तो जब हमको x का मान निकालना है तो हम लोग जानते हैं जिसका मान निकालना रहता है उसी को बराबर के एक तरफ रहने देते हैं, बाकी सभी अंकों को बारी बारी से दूसरे तरफ भेजते हैं। तो हमको x का मान निकालना है तो माइनस वाई को जब बराबर के इधर भेजेंगे तो माइनस वाई है, इधर आएगा तो प्लस वाई हो जाएगा। तो हम लिखेंगे क्या है, x इक्वल ये फोर पहले से है, माइनस वाई जब इधर आएगा फोर पहले से है, माइनस वाई जब इधर आया तो प्लस वाई हो गया, यही आंसर हो गया। X इक्वल फोर प्लस वाई या y प्लस फोर दोनों लिख सकते हैं, बात एक ही है। इसको देखते हैं, x का मान निकालना है तो हम पहले y वाले को उधर भेजेंगे तो यहाँ हो जाएगा टू एक्स इक्वल ये सिक्स पहले से है, फोर वाई प्लस में इधर है, बराबर के जब इधर भेजेंगे तो फोर वाई प्लस में था, इधर आया तो माइनस में फोर वाई हो जाएगा। अब देखिए अभी हमको x का वैल्यू निकालना है तो टू को भी इधर भेजना पड़ेगा। तो दो हम देखते हैं x के साथ गुणा में है, जब दो संख्याओं के बीच कोई चिन्ह नहीं होता है तो गुणा होता है, तो दो इधर गुणा में इधर आएगा तो भाग करेगा तो यहाँ बच जाएगा x इक्वल ये सिक्स माइनस फोर वाई है तो दो इधर आया तो भाग करेगा तो किसी एक संख्या में नहीं करेगा, दोनों में भाग करेगा, ऐसे पूरे के बटे दो लिखेंगे, दो इधर गुणा में है, इधर आएगा तो पूरे में भाग करेगा। अब देखते हैं भाग भी कर लेंगे तो x इक्वल हो जाएगा, देखिए दो सिक्स के भी नीचे है और फोर वाई के भी नीचे है। ऐसा हमने एक्सरसाइज फाइव में आप लोग भाग में पढ़ चुके हैं, हमने बताया था। तो दो से देखिए सिक्स को जब काट देंगे तो थ्री होगा और माइनस दो से फोर को काटेंगे तो दो बार में तो दो दूना चार और यहाँ वाई है तो टू वाई होगा, तो एक्स इक्वल हो गया थ्री माइनस टू वाई, ये आंसर हो गया। यहाँ हम लोग देखते हैं X का वैल्यू हमको निकालना तो पहले y को उधर भेजेंगे, इसको ऐसे लिख लेंगे one upon three x equal to पहले से है, प्लस वाई को पहले इधर भेजेंगे तो माइनस वाई होगा, पहले एक जो अलग संख्या होता है उसी को भेजते हैं। अब देखिए हमको x का वैल्यू निकालना है तो वन बाई थ्री को भी उधर भेजना है, तो पहले देखिए नीचे थ्री है, मतलब इसमें थ्री भाग कर रहा है तो इधर आएगा तो गुणा करेगा, यहाँ बच जाएगा वन है पहले से, वन इंटू एक्स इक्वल, ये तीन इधर भाग कर रहा था, इधर गुणा करेगा तो दोनों संख्या में गुणा करेगा, तो तीन दूना छः माइनस और तीन का वाई में गुणा तीन वाई हो जाएगा। एक का किसी संख्या में हम लोग जानते हैं गुणा करते हैं तो वही संख्या रहता है, तो six minus three y x equal यही आंसर हो जाएगा। हमको एक्स का मान निकालना था। इसको देखते हैं, इसमें दिया y के मान x के पदों में लिखिए, इसमें y का मान निकालना है तो हम ये सब बारी बारी से x को भी इधर भेज देंगे। तो देखते हैं y का निकालना हमको, तो यहाँ लिखेंगे minus y equal minus y है तो माइनस वाई इक्वल नाइन पहले से इधर है तो इधर रहने देंगे। अब पाँच एक्स को हम जब इधर भेजेंगे तो इधर प्लस में पाँच एक्स इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। अब हम ध्यान देते हैं y का हमको मान निकालना है तो y है इधर, लेकिन जिसका मान निकालते हैं वो हमेशा प्लस में होना चाहिए, जबकि यहाँ माइनस में है। तो हम क्या करेंगे, माइनस से पूरा यहाँ से वहाँ तक गुणा कर देंगे, मतलब सबका चिन्ह बदल देंगे। तो देखिए ये जब y होगा प्लस में तो ये हो जाएगा माइनस और ये हो जाएगा प्लस, यही आंसर होगा। या ऐसे भी लिख सकते हैं आंसर को फाइव एक्स माइनस नाइन, बात एक ही हुआ, चाहे ऐसे लिख सकते हैं। इसको देखते हैं, हमको y का मान निकालना तो x वाले को उधर भेजेंगे, यहाँ बच जाएगा minus two y equal ten पहले से है, सिक्स एक्स इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस सिक्स एक्स होगा। हमको माइनस टू को भी इधर भेजना है, या कह सकते हैं हम केवल पहले टू को भेज लें, इससे आसान रहेगा। तो इधर बच जाएगा माइनस वाई इक्वल दो, देखिए इधर जो है इधर गुणा कर रहा है दो, तो इधर आएगा तो भाग करेगा, तो दस माइनस छः एक्स बटे दो इधर गुणा में इधर भाग में। अब बारी बारी से दोनों में भाग कर देंगे तो हो जाएगा माइनस वाई इक्वल दो से दस में भाग कर देंगे तो पाँच बार में माइनस दो से छः में भाग करेंगे तो तीन बार में एक्स है तो एक्स लिखेंगे, तो दो से हमने भाग कर लिया। अब देखिए यहाँ माइनस में नहीं होना चाहिए तो चिन्ह सबका बदल लेंगे, तो यहाँ y होगा तो ये माइनस फाइव हो जाएगा और ये प्लस थ्री एक्स, ये आंसर हो गया। प्लस थ्री एक्स पहले माइनस फाइव बाद में भी लिख सकते हैं, बात एक ही हुआ। इसको देखते हैं, Y का मान निकालना है तो हम x वाले को उधर भेजेंगे तो यहाँ रह जाएगा one upon two y equal four पहले दिया है, टू एक्स इधर प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस टू एक्स होगा। अब हमको दो देखिए, दो को भी उधर भेजना है, इधर भाग में तो उधर गुणा में होगा, इधर एक गुणे वाई बचेगा बराबर दो इधर भाग में इधर गुणा में, तो दो का दोनों में गुणा होगा, दो चौको आठ हो जाएगा और माइनस दो दूना चार एक्स होगा। एक का वाई में गुणा कर लेंगे तो वाई ही रहेगा, y equal eight minus four x, ये आंसर लिखेंगे या माइनस फोर एक्स और प्लस एट ऐसे भी लिख सकते हैं, बातें कही हुआ। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, दिया हल कीजिए। इसमें दो क्वेश्चन दिए हुए हैं तो बारी बारी से दोनों को देखेंगे। तो इसमें दो क्वेश्चन दिए हैं, दोनों को बारी बारी से देखेंगे। पहला क्वेश्चन है और ये हल कीजिए दिया है सारणी विधि से। तो हमने इससे पहले वाले वीडियो में आप लोगों को तीनों नियम हमने बताया था, तीनों विधियां बारी बारी से कि कैसे उसको हल करते हैं। एक सारणी विधि हमने बताया था, एक प्रतिस्थापन विधि और एक विलोपन विधि। तो इसमें आप लोग सारणी विधि से यहाँ दिया तो सारणी विधि से ही हल की करेंगे, अगर नहीं दिया रहता तो किसी भी विधि से हल कर सकते थे। तो सारणी विधि देखते हैं, दो समीकरण दिया हुआ है, युगपत समीकरण हम लोग पढ़ना, उसमें हमेशा दो समीकरण दिए होंगे। तो दोनों के लिए हम लोग दो सारणी अलग अलग बनाएंगे। देखते हैं कैसे बनाते हैं। पहले हम लोग y का मान यहाँ से निकालते हैं दोनों समीकरणों से बारी बारी, और उसी दोनों के लिए दो सारणी बनाते हैं। तो देखते हैं, तो इस ये मान लीजिए पहला समीकरण हम लेते हैं x plus y equal four. यहाँ से हम लोग हल करके y का मान निकालेंगे, उसके अलावा जो भी संख्या होगा उसको पक्षांतर करेंगे। तो हम जानते हैं यहाँ x है, x को इधर पक्षांतर करेंगे तो यहाँ हो जाएगा y इक्वल, पहले से फोर दिया है, ये x इधर आया तो प्लस x है, इधर आया तो माइनस x होगा। अब ये हमको y इक्वल मिल गया है, इसके लिए हम समीकरण एक, एक सारणी हम बनाएंगे। तो देखते हैं यहाँ, तो देखिए एक में हम लिखेंगे x और एक में लिखेंगे y, और क्या करेंगे हम x के जगह पर अपने तरफ से एक दो तीन चार पाँच कुछ भी जीरो भी रख सकते हैं, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात जितना चाहेंगे, और माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार जितना चाहेंगे हम x के जगह पर रखते जाएंगे इसमें मान, तो y का मान मिलता जाएगा, उसको इसमें लिखेंगे। जैसे मान लीजिए अगर हम x के जगह पर एक लिखा तो इस x वाले में अगर हम एक लिखा प्लस एक, तो y का मान कितना होगा उसको रफ पर चेक कर लेंगे यहाँ से। देखिए यहाँ से अगर हम चेक करें y इक्वल है फोर माइनस एक्स, अगर हम फोर है माइनस है एक्स के जगह पर अगर हम वन रखते हैं तो y इक्वल कितना हो जाएगा, चार में से एक जाएगा तीन हो जाएगा। तो ये रफ का काम होगा, इस समीकरण से हम एक दो रख के हल करेंगे, ये रफ का काम होगा। तो देखिए हम हमने जब x के जगह पर एक रखा तो y हमको मिल गया कितना, तीन। इसी तरह से मान लीजिए अगर हम x के जगह पर यहाँ दो रखें x वाले में, तो देखिए दो जब यहाँ रखेंगे तो चार में से दो घटेगा तो हमको मिल जाएगा दो। इसी तरह हम x के जगह पर अगर तीन रखते हैं तो चार में से तीन घटाएंगे तो ये मिल जाएगा एक। इसी तरह मान लीजिए अगर x के जगह पर हम चार रखते हैं तो चार में से चार घटाएंगे तो y मिल जाएगा जीरो। और x के जगह पर अगर हम मान लीजिए पाँच रखते हैं तो y, देखिए यहाँ पाँच अगर रखते हैं तो चार में से माइनस पाँच है, माइनस पाँच में से प्लस चार घटाएंगे तो माइनस एक होगा y का मान, माइनस एक। तो ऐसे हम लोग जितना चाहेंगे उतना मान निकाल सकते हैं। ये हो गया पहले के लिए, पहले समीकरण से हमने एक सारणी बनाया, अब दूसरे समीकरण को लेकर दूसरा सारणी बनाएंगे। तो देखते हैं, इसको हम यहाँ से हटा देंगे, दूसरा समीकरण यहाँ हम लिखते हैं five x plus twelve y equal thirteen दिया है। यहाँ से भी हम y का वैल्यू निकालेंगे तो पहले इसको पक्षांतर करेंगे तो यहाँ बच जाएगा ट्वेल्व वाई इक्वल थर्टीन, पहले दिया फाइव एक्स, जब इधर आया तो इधर प्लस में है, इधर आया तो माइनस में होगा। और हमको y का वैल्यू निकालना तो ये जो ट्वेल्व है इसको भी इधर भेजेंगे तो इधर देखिए गुणा में इधर आएगा तो भाग में होगा, तो y इक्वल हो जाएगा थर्टीन माइनस फाइव एक्स पहले से है और ये इधर आया ट्वेल्व तो इधर गुणा में था तो इधर भाग में हो गया पूरे के। अब देखिए y का जब हमको वैल्यू ऐसे हमने निकाल लिया समीकरण को पक्षांतर करके, तो अब इसके लिए हम एक सारणी बनाएंगे यहाँ दूसरे समीकरण के लिए।
एक में x और एक में y लिखेंगे और इसमें भी हम कम से कम पाँच मान ले लेते हैं। आप लोग जितना ज़्यादा चाहें ले सकते हैं। हम देखिए अब x के जगह पर इसमें अगर मान रखेंगे तो y का मान हमको निकलता जाएगा। ये रफ का काम होगा, रफ पर चेक करेंगे। अगर मान लीजिए हम x के जगह पर एक लिखें, इसमें एक रखें तो इसको हल करेंगे तो देखिए क्या होगा। एक बार हल करके यहाँ बता रहे हैं, देखिए y इक्वल तेरह माइनस पाँच, एक्स के जगह पर अगर हम अपने तरफ से एक रखें तो पाँच गुणे एक और बटे बारह होगा। तो देखिए y इक्वल क्या हो जाएगा, तेरह में से पाँच घटाएंगे तो तेरह में से पाँच जाएगा, आठ बटे बारह ऐसे हो जाएगा मान। तो इसी तरह मान रखते जाएंगे, के छोटा भी कर सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए दो से हम काट दें या चार से काट दें तो चार दूना आठ, चार तीन बारह तो हो गया दो बटे तीन। तो ऐसे हम लोग मान रख के चेक करेंगे। ये रफ का काम होगा, ये रफ का काम है। हमको ये समीकरण मिला है, यहाँ तक हमको हल करना है। ये रफ पर चेक करेंगे ऐसे। अब मान लीजिए अगर हमने x के जगह पर दो रखा तो देखिए हम ऐसे हल कर रहे हैं, दो रखेंगे जब यहाँ तो पाँच का दो में गुणा होगा तो दस हो जाएगा, तो तेरह में से दस जाएगा तो तीन बटे बारह होगा। तो तीन बटे बारह को हम लिख सकते हैं एक बटे चार, हम उसको काट के छोटा कर लेंगे तो ऐसे हो जाएगा। आप लोग रफ पर इसको चेक करते रहेंगे। अगर x के जगह पर हम तीन रखते हैं तो पाँच का तीन में गुणा पंद्रह, माइनस पंद्रह और प्लस ये, तो ये बड़ा ये छोटा तो घटाएंगे तो माइनस में होगा। तो तीन हम जब यहाँ रखेंगे तो माइनस पंद्रह में से तेरह जाएगा तो माइनस दो बटे बारह, तो काट देंगे तो माइनस एक बटे छः होगा। मान लीजिए हम यहाँ x के जगह पर चार रखते हैं तो चार पाँच बीस, माइनस बीस में प्लस तेरह घटाएंगे तो माइनस सात, माइनस सात बटे बारह होगा। पाँच रखते हैं यहाँ तो पाँच पचे पच्चीस होगा, माइनस पच्चीस, माइनस पच्चीस में से तेरह जब घटाएंगे तो हो जाएगा माइनस बारह, माइनस बारह में जब बारह से भाग करेंगे, हम x के जगह पर अगर पाँच रखते हैं, देखिए आप लोग पाँच रख के चेक करेंगे तो देखिए पाँच पचे पच्चीस, माइनस पच्चीस में से प्लस तेरह घटाएंगे तो माइनस बारह, तो माइनस बारह में जब बारह से भाग करेंगे तो एक बार में कटेगा माइनस एक बार में। तो अब देखते हैं हम लोग दोनों सारणी से, सारणी विधि यही है, दोनों सारणी से हम x और y का कॉमन मान देखते हैं। कॉमन मान वह मान होता है जो दोनों में समान रहे। तो देखिए इसमें एक तीन इसमें कहीं नहीं है, ऐसे जो भी देखेंगे तो मान समान दोनों का x y का नहीं मिलेगा। हमको देखिए इसमें x y का मान x का पाँच और y का माइनस एक, इसमें भी x का पाँच और y का माइनस एक, जो मान दोनों में सेम मिलता है ये वही आंसर हो जाता है। तो लिखेंगे हम x इक्वल फाइव, एक्स का मान देखिए पाँच दोनों में, y का मान माइनस एक और y इक्वल माइनस एक उभयनिष्ठ है। कामन को कहते हैं उभयनिष्ठ। उभयनिष्ठ या कामन क्या होता है? जो सेम मान दोनों में रहा है उसी को उभयनिष्ठ कहते हैं। तो लिखेंगे x इक्वल फाइव और y इक्वल माइनस एक उभयनिष्ठ हैं, इसलिए x इक्वल फाइव और यहाँ लिख लेंगे y इक्वल माइनस एक, ऐसे लिख लेंगे, यही आंसर हो जाएंगे। तो ऐसे सारणी विधि से हल करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये तीसरे का सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। इसमें दिया five x equal y, two x plus y equal seven, दो समीकरण दिए हुए हैं, इससे भी वही काम करना है। पहले इसको लेकर हम हल करेंगे पहले समीकरण को। तो फाइव एक्स इक्वल वाई दिया है, हमको y निकालना होता है। तो हम लोग जब देखिए जब दोनों संख्या को इसको इधर इसको इधर करते हैं तो चिन्ह नहीं बदलते हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं y इक्वल फाइव एक्स। तो y इक्वल फाइव एक्स ये हमने ऐसे लिख लिया। अब इसके लिए हम एक सारणी बनाएंगे। हम एक, एक में x लिखेंगे, एक में y लिखेंगे। अब इसमें देखिए x के जगह पर अपने तरफ से कुछ भी मान हम लोग जीरो एक दो तीन चार पाँच प्लस में माइनस में कुछ भी रख सकते हैं, जितना ज़्यादा चाहेंगे रखेंगे। X के जगह पर अगर मान लीजिए हम जीरो रखें यहाँ, x का मान जीरो, तो y का मान भी देखिए इसको रफ पर सॉल्व कर लेंगे तो पाँच गुणे जीरो मतलब y का मान भी जीरो हो जाएगा। अगर x के जगह पर हम एक रखते हैं तो पाँच का एक में गुणा मतलब y का मान हो जाएगा पाँच। अगर x के जगह पर हम दो रखें तो पाँच दूना y का मान हो जाएगा दस। तो दो हमने प्लस में रख लिया, दो माइनस में रख लेते हैं। अगर x के जगह पर हम माइनस एक रखें तो देखिए माइनस एक का प्लस पाँच में गुणा माइनस पाँच हो जाएगा। अगर x के जगह पर हम माइनस दो रखें तो माइनस दस हो जाएगा y का मान। तो ऐसे हमने सारणी एक बनाया। अब दूसरे समीकरण के लिए एक दूसरा सारणी बनाएंगे। यहाँ लिखते हैं two x plus y equal seven. तो यहाँ से भी हमको y का मान निकालना है तो टू एक्स को उधर, उधर पक्षांतर कर लेंगे तो y इक्वल यहाँ बचेगा, ये सेवन पहले दिया, टू एक्स इधर प्लस में इधर आया तो माइनस टू एक्स हो गया। इसके लिए भी हम एक सारणी बनाते हैं यहाँ।
तो हम देखिए इसमें भी कुछ भी मान रख सकते हैं, हम जीरो एक दो तीन चार कुछ भी रखते हैं, तो जितना हमने इसमें रखा उतना उसमें भी रख सकते हैं, या एक से शुरू कर सकते हैं। अगर हम एक्स के जगह पर एक रखते हैं तो देखिए y का मान क्या होगा, ये रफ पर हल कर लेंगे। देखिए एक रखेंगे तो दो एक करने दो हो जाएगा, माइनस दो, सात में से दो जाएगा तो y का मान हो जाएगा पाँच। अगर x के जगह पर हम दो रखते हैं तो दो दूना चार माइनस चार, सात में से माइनस चार जाएगा तो तीन। अगर x के जगह पर हम माइनस एक रख दें तो माइनस एक और माइनस दो दोनों का गुणा होगा तो प्लस दो, और सात और दो हो जाएगा नौ। अगर हम x के जगह पर माइनस दो रखते हैं तो दो दूना चार प्लस चार हो जाएगा, माइनस दो रखेंगे तो माइनस माइनस प्लस दो दूना चार और सात ग्यारह हो जाएगा। तो हम लोग दोनों में देखते हैं कोई वैल्यू सेम आया है कि नहीं। तो हम लोग देखेंगे एक पाँच यहाँ भी और एक पाँच यहाँ भी, दोनों में देखिए सेम आया है, तो जो सेम आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। लिखेंगे x equal one y equal five, उभयनिष्ठ हैं, उभयनिष्ठ मतलब दोनों में है, कॉमन है, इसलिए x equal one y equal five यही आंसर हो जाएगा। तो ऐसे सारणी विधि से हल करते हैं। अब अगला क्वेश्चन अगले वीडियो में आप लोग देखेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए और वीडियो को पूरा देखिए ताकि एक एक बात समझ में आ सके आप लोगों को।